Happy birthday to you.
नमस्कार, श्री कृष्णा, जय जय श्री राधे। बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं आप janmdin स्पेशल दिनांक 13 दिसंबर को पैदा हुए लोगों की धड़कनों को बढ़ा देता है ये कार्यक्रम। मतलब भाई पूरे वर्ष का हाल एक साथ पता चल जाता है। कितनी सारी प्लानिंग्स होंगी आपकी, कितना कुछ आपने सोचा होगा, अब वो क्या स्थिति बनने वाली है ये हम आज बता ही देंगे। महज पाँच से छः मिनट में, सात मिनट में पूरे वर्ष का हाल बताते हैं। और आज 13 दिसंबर को जिनकी शादी की सालगिरह है उनको भी हम बताते हैं कि आपका क्या स्थिति आपकी बनने वाली है। तो चलिए शुरुआत करते हैं और बताते हैं सबसे पहले आपकी शिक्षा। अगर 13 दिसंबर को आप पैदा हुए हैं तो सूर्य बुध बृहस्पति वृश्चिक राशि में रहेंगे, ये जान लीजिए। शनि धनु राशि में है। आज सुबह सुबह जब सूर्योदय के समय में ग्रहों की स्थिति, और मकर राशि में केतु है, चंद्रमा मंगल एक साथ कुंभ राशि में। चंद्रमा का नक्षत्र आज सुबह सूर्योदय के समय पर धनिष्ठा था। ये नक्षत्र श्रवण नक्षत्र के बाद आता है और मंगल का नक्षत्र है ये, अर्थात धनिष्ठा नक्षत्र का स्वामी हुआ मंगल, जो कुंभ राशि में पड़ता है। चारों चारों चरण इसके। राहु कर्क में और तुला का शुक्र है। शिक्षा के मामले में एग्रेशन तो ठीक है, लेकिन उस एग्रेशन को मेंटेन नहीं रख पाना विद्यार्थियों के लिए भारी पड़ेगा। वो विद्यार्थी जो 13 दिसंबर को जन्म पाए हैं, तो अपने एग्रेशन को आप मेंटेन कैसे कर सकते हैं, इस पर आपको जोर देना होगा, इस पर आपको ध्यान देना होगा। आपकी कुंडली पूरी तरह से आपके लिए अनुकूलता तो दे रही है, लेकिन शिक्षा में लापरवाही आपके लिए घातक होगी। मई जून के बाद अचानक से आपके अंदर एक बदलाव आएगा, आपकी शिक्षा प्रभावित हो जाएगी। हो सकता है कि आपकी शिक्षा रुक भी जाए, यह भी संभावित है। तो इस पर भी आपको फोकस करना होगा। आज अगर आपका बर्थडे है तो सोच समझ करके और फिर देखिए कि आप कितना कुछ कर सकते हैं। बस सोचना समझना है। विद्यार्थियों के लिए बड़े रिस्क अभी टालने की आवश्यकता है। जुलाई के बाद आप ले सकते हैं। विदेश अगर शिक्षा के लिए जाना चाहते हैं तो दिन अच्छा है। व्यापार, व्यापार की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। व्यापार में आप अच्छा परफॉर्म करेंगे। व्यापार में बड़े फैसले आपके अच्छे साबित होंगे। अप्रैल तक तो आपका व्यापार तेज़ी से बढ़ेगा। अप्रैल के बाद थोड़ी सी स्पीड में कमी आएगी। साझा आपका अचानक इस बीच टूट सकता है या फिर किसी तरह के जांच के घेरे में आप आ सकते हैं, जैसे टैक्स वगैरह को लेकर के थोड़ी सी स्थिति गड़बड़ हो सकती है आपकी। तो इस पर आपको बहुत ज़्यादा फोकस करने की आवश्यकता है। 13 दिसंबर को पैदा हुए लोगों के लिए प्राइवेट सेक्टर में नई नौकरी की संभावनाएं बहुत अच्छी हैं। नई नौकरी आपकी लग सकती है। धन के मामले में भी कम से कम 20 से 25% का जंप आपको मिलने जा रहा है। मार्च अप्रैल महीना इसके लिए बेहद अनुकूल रहेगा, शुभतादायक रहेगा। और सरकारी क्षेत्र में प्रमोशन मार्च में ही होगा, इससे पहले उम्मीद नहीं की जा सकती। अप्रैल मई के बाद थोड़ी सी स्थिति गवर्नमेंट जॉब वालों के लिए ट्रांसफरेबल होने की वजह से दिक्कत कर सकती है। गलत जगह का स्थानांतरण अप्रैल मई के बाद आपको परेशान कर सकता है। स्वास्थ्य और जमीन जायदाद के विवादों में भी आपको उलझाता हुआ दिखाई दे रहा वक्त, सावधान रहिएगा। अगर आप 13 दिसंबर को पैदा हुए हैं, मैरिड लाइफ को लेकर के परेशान चल रहे हैं, तो सेपरेशन की संभावना फरवरी से लेकर अप्रैल के बीच में है। तलाक होने की 90% संभावना है अगर पहले से दिक्कत चल रही है तो, और 13 दिसंबर को पैदा हुए हैं तो। नहीं दिक्कत है तो मई तक दिक्कत बढ़ सकती है, तलाक नहीं होगा। ये अंतर है। दिक्कत थी तलाक होगा, दिक्कत नहीं थी तो दिक्कत होगी। मई के बाद थोड़ा सा बुजुर्गों का हस्तक्षेप आपकी मैरिड लाइफ को ठिकारे, ठीक करेगा। बड़े बुजुर्गों की अहमियत हम सब भूल चुके हैं। इसके पीछे बहुत सारे ऐसे कारण हम लोगों के जीवन में बन चुके हैं। करेंगे कभी चर्चा, उस पर भी करेंगे, लेकिन अभी का समय ठीक नहीं है। और एक खास बात, अगर आपकी कुंडली कुंभ या मीन राशि की है तो ये आने वाला वर्ष थोड़ी सी कष्ट और बढ़ाएगा मैरिड लाइफ में, क्योंकि मंगल वर्ष फल में कुंभ में ही चल रहा है। किसी को सहने नहीं देता मंगल, सहनशील है ही नहीं मंगल। नेक्स्ट, Love Life, अकस्मात परेशानियां बढ़ सकती हैं।
सेपरेशन की नौबत आ सकती है। अप्रैल के बाद का समय एकदम से प्रतिकूल हो सकता है। अगर आप 13 दिसंबर को पैदा हुए हैं और लव लाइफ में कुछ नोक झोंक चल रहा था तो एक बार के लिए तो आपको भी लगेगा कि ब्रेकअप हो जाएगा, बट परमात्मा की कृपा होगी और संभल जाएंगे आप। टिकटॉक पे हम लव टिप्स देते हैं, आप वहाँ पर लव टिप्स के लिए जा सकते हैं और प्राप्त कर सकते हैं। यूथ के लिए एक बहुत बड़ा एक इनिशिएट हम करने जा रहे हैं। एक टिकटॉक एक एप्लीकेशन है, उस पर आप अपना आईडी बनाइए और फॉलो करिए एस्ट्रो फ्रेंड जीरो एट डालेंगे आप सर्च में तो एस्ट्रो फ्रेंड जीरो एट के नाम से आपको हम वहाँ दिख जाएंगे और डेली हम उस पर एक टाइम फिक्स करने वाले हैं। टिकटॉक पे हम लव टिप डालेंगे अपने यूथ्स के लिए, जो भी यूथ हैं, जो भी जवान हैं, युवा हैं। बहुत बड़ा विषय है ये, तो इस विषय को हम नेगलेक्ट नहीं कर सकते, इनकार नहीं कर सकते। बीमारियों की चर्चा कर लेते हैं। 13 दिसंबर को पैदा हुए लोगों की बीमारियां आँख, पेट और हाथों में फ्रैक्चर, दाहिना या बायां। सावधान रहना है, बहुत बचा कर बाइक वगैरह चलाना है, हेलमेट का इस्तेमाल करें, 30-40 की एक एवरेज स्पीड लेकर के ही चलें, जिससे आप कम चोट खाएं और सुरक्षित रहें। उपाय है किसी बाहरी विधवा को कुछ अन्न का दान करना है और 3 शनिवार और 3 मंगलवार के व्रत कर लीजिए। जब भी उपाय देखें तब भी कर लें, आज कल परसों जब देखें आप। जिनकी आज शादी की सालगिरह है उनके लिए एक नीम का पौधा कहीं लगाना है और शिवलिंग पर शहद अर्पित करना है। दो प्रयोग बस। Thank you. मिलते हैं कल पुणे में और उसके बाद मुंबई में। Thank you so much. और कल्चर वैली के लिए एक सूचना है कि अगर आप अपने शहर में कल्चर वैली के मालिक बनना चाहते हैं तो एक बड़ा अवसर, बिजनेस प्लान हम रिवील करेंगे आगामी 6 जनवरी को गाज़ियाबाद में। तुरंत रिजर्वेशन करवा लीजिएगा और आ जाइएगा। कल्चर वैली की और बहुत सारी जानकारियों के लिए उसी दिन हम बताएंगे। फिलहाल आपको सिर्फ आना है। एंट्री फीस 2100 है, बुक कराइए और आ जाइए। अपने साथ 4-6 लोगों को और लाइएगा, साथ में बढ़ेंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। नमस्कार, श्री राधे। के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिए।